हाई गाई इन दिस वीडियो वी विल लर्न वाटार दर कनेक्शन स्टाइप्स एन हाउ अवर वीम्स किन कम्मिकेट ओके बतलब हमारे वीम्स को कम्मिकेशन करने के लिए क्या-क्या हम किस तरीके के कनेक्शन बना सकते हैं राइट तो सबसे पहले देखें यहां पर फर्स्ट जो रहता है वह वीनेट के अंदर ही होता है राइट तो वीनेट में आपके वन टूस या त्री या मैनी मोर सबनेट है तो वह बाइडिफोल्ट कम्मिकेट करेंगे राइट फिर दूसरे नंबर पर आता है कि अगर आपका वीनेट डिफ्रेंट है तो यहां पर हो जाया है वीनेट टू वीनेट तो वह हम क्या होता है कि वीनेट टू वीनेट पीरिंग हम उसके बोलते है ठीक है वीनेट टू वीनेट पीरिंग क्या होती है देशिस नथिंग बट इट इस हैल्प टू कम्मिकेट बिट्वीन सेम वीनेट त होती है राइट सेम रीजन के उंदर होती है और प्राइवेट आई-पी के उपर ही होती है यूज करती है एंड माइक्रोशोफ्ट की बैकबोन पर होती राइट अच्छा फिर उसके बाद आता है हमारा ग्लोबल वीनेट पीरिंग ग्लोबल वीनेट पीरिंग इसके अंदर हमारा क्या होता है कि जो वीनेट है आपके वह डिफ्रेंट रीजन्स में होते हैं राइट जैसे हमारा फिर्स सिनेरियो हुआ कि एक वीनेट के अंदर ही है हमारे समनेट्स है वी एम से वह आपर इस क्युक्त मैं कम्यॉक्मनेट कर रहे हैं इसके बाता है वीनेट जो की सेम रीजन के अंदर है suppose that मिसक्जब फीनैट मान देँं और इसे को भी हम फिनЕТ मान लेते अभी से मेरे इंडिया में ही रैट इंडिया के इंदर ही है और यह भी इंडिया के अंदर ही है है ठेक है तो इनको हम करेंगे v-net to v-net-peering से फिर global v-net-peering में हमारा कैसे आगया कि यह हमारा जो है East US में और यह हमारा जो हैं इंडिया में Ecral спорт गयो होगा हमारा Global V-net-peering फिर Number 4 पे हमारा आता है The side to क्लाइंट तो साइट टू क्लाइंट में क्या होता है कि सर्वर से और हम अपने एज्वर के उपर वीपेन सेट अप करते हैं जहां पर हम क्लाइंट इंस्टोल करते हैं किसी भी मसीन पर और उसको कनेक्ट करते हैं यह तो सईट टू क्लाइंट फिर नंबर फाइब पे हमारा आता है साइट टू साइट वीपेन जिसको हम इपि सेक भी बोलते हैं है ठीक है तो आई पी सेक अंदर क्या होता है हमारा ओफिस टू है अज़ोर जहां पर हम ऑन प्रिमाइस इस एंड इस जोर को connect करते हैं या फिर हमारी कोई भी ब्रांच है या कुछ भी है जिसको हम जोर से connect करना चाहते हैं तो आपे हम side to side VPN यूज करते हैं ठीक है न चेंज कर लेते हैं ब्लैक लेलते हैं तो फिर नमबर सिक्स पे आता है हमारा एकसप्रेस रूट तो उसके अंदर क्या होता कि हाई हाई स्पीड कनेक्शन हम एस्टबिस करते हैं हमारे ओन प्रिमाइस डिटा सेंटर के साथ तो इसका डिटेल लेक्शर है इन सबका डिटेल से रहां पढ़ेंगे जहां पर प्रैक्टिकल भी देखेंगे और थियूरी भी थोड़ा देखेंगे तो ओन प्रेमेसे जमारा डेटा सेंटर है जहां पर हमें हैल्प लेनी पड़ती है है हेल्प फ्रॉम वेंडर है मिन इस्पी वेंडर आई या इस्पी वेंडर वो क्या हेल्प करते हैं दे हैल्प तू कनेक्ट डायरेक्ट लाइन विद अजूर डेटा सेंटर बिकाज एक्सप्रेस रूट हाई ली सिक्यूर है हाई स्पीड है सिक्यूर है एंड टोटली मैनेज़ेबल है बाई एजूर एंड वेंडर उसके बाद थोड़ा बहुत कन्फिगेशन जो होता है वह हमें करनी होती है बाकी इस तरीके से यह मैंटेन होता है तो देखें अपनी अपना कनेक्शन सेट अप्स करते अपने वीम का और जो भी हमारा रियूस्टू केस होता है तो देखें जहां पर अगर वीनेट टू वीनेट की बात है तो वहां पर हमें कुछ करने के ज़रूत नहीं हो बाई डिफॉल्ट होगा अगर हमें वीनेट करना है तो प्राइवेट आई पी पे ही सारा काम होता है कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसके बाद यहां पर क्या है कि साइड फॉर पे यहां पर हमें अपने सर्टिपिकेट बगरा जनरेट करने होते हैं तो वह चीजह हम देखेंगे कोई बड़ी बात नहीं करेंगे तो आपको समझ में आएगा side to side VPN भी हम करके देखेंगे और experts root में initials चीजे पूरा एकदम बताऊंगा आपको एंद फिर वह हम सारी चीजे करके देखेंगे तो उम्मीद करता हूं यह थोड़ा सापको समझ में आया होगा और नेक्स वीडियो आपको वीनेट पे मिल जाएगी पेरिंगे अंदर किस तरी के समरी नेट पी नेट पी रिंग होती है ठीक है तो थैंकियो गाइस से युने नेक्स वीडियो बाइबाए और ब्लीज शब्सक्राइब मैं चैनल इस वह नोट फिर ओल्ट थैंकियो तो मुच